हेलो neet aspirant, यह है इलेवेंथ biology का अध्याय बाईस, मतलब जो इलेवेंथ biology है उसका लास्ट chapter है। तो बस ये ही chapter बचा है और एक जंतु जगत, तो बाकी हमारी इलेवेंथ की biology कंप्लीट हो गई है। तो आइए स्टार्ट करते हैं रासायनिक समन्वय तथा एकीकरण। आप अध्ययन कर चुके हैं कि तंत्रिका तंत्र विभिन्न अंगों के बीच एक बिंदु दर बिंदु द्रुत समन्वय का कार्य करता है। मतलब हमारा जो तंत्रिका तंत्र होता है वह विभिन्न अंगों के बीच एक बिंदु दर बिंदु द्रुत समन्वय का कार्य करता है। तंत्रिकीय समन्वय काफी तेज लेकिन अल्प अवधि का होता है। मतलब जो हमारा तंत्रिकीय समन्वय होता है वह काफी तेज होता है लेकिन वह अल्प अवधि का होता है। तंत्रिका तंतुओं द्वारा शरीर की सभी कोशिकाओं का तंत्रिकायन नहीं होने के कारण कोशिकाओं कोशिकीय क्रियाओं के लिए निरंतर तंत्रिका तंतुओं द्वारा शरीर की सभी कोशिकाओं का तंत्रिकायन नहीं होने के कारण कोशिकीय क्रियाओं के लिए तथा निरंतर नियमन के लिए एक विशेष प्रकार के समन्वय की आवश्यकता होती है। यह कार्य हार्मोन द्वारा संपादित होता है। तंत्रिका तंत्र और अंतःस्रावी तंत्र मिलकर शरीर की शरीर क्रियात्मक कार्यों का समन्वय और नियंत्रण करते हैं। मतलब हमारा जो तंत्रिका तंत्र है और अंतःस्रावी तंत्र है, ये दोनों मिलकर शरीर की शरीर क्रियात्मक कार्यों का समन्वय और नियंत्रण करते हैं। अब हम देखेंगे अंतःस्रावी ग्रंथियां और हार्मोन। अंतःस्रावी ग्रंथियों में नलिकाएं नहीं होती हैं, अतः वे नलिका विहीन ग्रंथियां कहलाती हैं और इनके स्राव हार्मोन कहलाते हैं। तो इसे याद रखें कि जो अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं ये नलिका विहीन होती हैं, मतलब इनमें नलिकाएं नहीं होती हैं और इनके जो अंतःस्रावी ग्रंथियों के जो स्राव होते हैं वो हार्मोन होते हैं। हार्मोन की चिरसम्मत परिभाषा के अनुसार हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित रक्त में मुक्त किए जाने वाले रसायन हैं जो दूरस्थ लक्ष्य जो दूरत दूरस्थ लक्ष्य अंग तक पहुंचाए जाते हैं। तो इसे याद रखें कि हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित रक्त में मुक्त किए जाने वाले रसायन हैं जो दूरस्थ लक्ष्य अंग तक पहुंचाए जाते हैं। परंतु इस परिभाषा को अब रूपांतरित किया गया है, मतलब ये जो परिभाषा पहले थी अब इसको रूपांतरित कर दिया गया है, जिसके अनुसार हार्मोन सूक्ष्म मात्रा में उत्पन्न होने वाले अपोषक रसायन हैं जो अंतर अंतरकोशिकीय संदेश वाहक के रूप में कार्य करते हैं। तो इस नई परिभाषा को याद रखें कि जो हार्मोन है वह सूक्ष्म मात्रा में उत्पन्न होने वाला अपोषक, पोषक नहीं अपोषक रसायन है जो अंतरकोशिकीय संदेशवाहक के रूप में कार्य करता है। तो इसे भी याद रखें कि जो हार्मोन होते हैं मतलब जो हार्मोन होते हैं वह अंतरकोशिकीय संदेशवाहक के रूप में कार्य करते हैं। इस नई परिभाषा के अंतर्गत सुनियोजित अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित हार्मोन के अतिरिक्त कई नए अणु भी सम्मिलित हो जाते हैं। अकशेरुकियों में कम हार्मोन के साथ एक सरल अंतःस्रावी तंत्र होता है। मतलब जो अकशेरुकीय होते हैं उनमें कम हार्मोन के साथ एक अंतःस्रावी तंत्र होता है, जबकि कशेरुकीय मतलब कॉर्डेट में कई रसायन हार्मोन की तरह कार्य कर उनमें समन्वय स्थापित करते हैं। यहाँ मानव अंतःस्रावी तंत्र का वर्णन किया गया है। यह अंतःस्रावी ग्रंथियों की स्थिति दर्शाई गई है। यह हम देख सकते हैं कि यहाँ हाइपोथैलेमस है और पीयूष ग्रंथि है और पिनियल ग्रंथि है और उसके नीचे देख सकते हैं यहाँ थायराइड एवं पैराथायरॉयड है और फिर अग्नाशय और दो अधिवृक्क ग्रंथियां हैं और अंडाशय और वृषण, मतलब अंडाशय मादा में और वृषण नर में। अब हम देखेंगे अंतःस्रावी तंत्र। अंतःस्रावी ग्रंथियां और शरीर के विभिन्न भागों में स्थित हार्मोन स्रावित करने वाले ऊतक या कोशिकाएं मिलकर अंतःस्रावी तंत्र का निर्माण करते हैं। मतलब अंतःस्रावी ग्रंथियां और शरीर के विभिन्न भागों में स्थित हार्मोन स्रावित करने वाले ऊतक या कोशिकाएं मिलकर ही अंतःस्रावी तंत्र का निर्माण करते हैं। पीयूष ग्रंथि, पिनियल ग्रंथि, थायराइड, एड्रिनल, अग्नाशय, पैराथायराइड, थाइमस और जनन ग्रंथियां, मतलब नर में वृषण और मादा में अंडाशय, हमारे शरीर के सुनियोजित अंतःस्रावी अंग हैं। तो इसे याद रखें कि जो पीयूष ग्रंथि है, पिनियल ग्रंथि है, थायराइड, एड्रिनल, अग्नाशय, पैराथायराइड, थाइमस, जनन ग्रंथियां, ये हमारे शरीर की सुनियोजित अंतःस्रावी अंग हैं। इनके अतिरिक्त कुछ अन्य अंग जैसे कि जठर आंत्रीय मार्ग, यकृत, वृक्क, हृदय आदि भी हार्मोन का उत्पादन करते हैं। मतलब जो जठर आंतरीय मार्ग है, यकृत है, वृक्क है, हृदय है, ये हार्मोन का उत्पादन करते हैं। मानव शरीर की सभी प्रमुख अंतःस्रावी ग्रंथियों तथा हाइपोथैलेमस की संरचना और उनके कार्य का संक्षिप्त विवरण अगले भाग में दिया गया है। तो हम देखेंगे हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस क्या है? जैसे कि आप जानते हैं कि हाइपोथैलेमस डाइसेफेनोल मतलब अग्र मस्तिष्क पश्च का आधार भाग है। तो इसे याद रखें कि जो हाइपोथैलेमस होता है बाय डा बाय डाइसेफेनोल अग्र मस्तिष्क पश्च का आधार भाग है और यह शरीर के विविध प्रकार के कार्यों का नियंत्रण करता है। मतलब जो हाइपोथैलेमस है ये शरीर के विविध प्रकार के कार्यों का नियंत्रण करता है। इसमें इसमें हार्मोन का उत्पादन करने वाली कई तंत्री तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं होती हैं जिन्हें न्यूक्ली कहते हैं। तो इसे याद रखें कि जो हाइपोथैलेमस है इसमें कई हार्मोन उत्पन्न करने वाली तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं होती हैं जिन्हें न्यूक्ली कहते हैं। ये हार्मोन पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन के संश्लेषण और स्राव का नियंत्रण करते हैं। मतलब ये हार्मोन पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन के संश्लेषण और स्राव का नियंत्रण करते हैं।
हाइपोथैलेमस से स्रावित होने वाले हार्मोन दो प्रकार के होते हैं। तो इसे भी याद रखें कि हाइपोथैलेमस से स्रावित होने वाले जो हार्मोन हैं वो दो प्रकार के होते हैं। देखते हैं कौन कौन से। मोचक हार्मोन जो पीयूष ग्रंथि से हार्मोन्स, हार्मोन से स्राव को प्रेरित करते हैं। मतलब जो मोचक हार्मोन होंगे वह पीयूष ग्रंथि से हार्मोन से स्राव को प्रेरित करते हैं, जबकि जो निरोधी हार्मोन होते हैं वह इसके विपरीत, मतलब ये पीयूष ग्रंथि से हार्मोन को रोकते हैं। तो इसे याद रखें कि पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि जो होती है उस मतलब पीयूष नहीं, हाइपोथैलेमस जो होता है वह दो प्रकार के हार्मोन को स्रावित करता है। एक तो मोचक हार्मोन होते हैं जो पीयूष ग्रंथि से हार्मोन से स्राव को प्रेरित करते हैं, और जो निरोधी हार्मोन होते हैं वह पीयूष ग्रंथि से हार्मोन को रोकते हैं। उदाहरणतः हाइपोथैलेमस से निकलने वाला गोनेडोट्रोपिन मुक्तकारी हार्मोन के स्राव पीयूष ग्रंथि में गोनेडोट्रोपिन हार्मोन के संश्लेषण एवं स्राव को प्रेरित करता है। मतलब जो हाइपोथैलेमस द्वारा निकलने वाला गोनेडोट्रोपिन मुक्तकारी हार्मोन है, ये हार्मोन के स्राव पीयूष ग्रंथि से गोनेडोट्रोपिन हार्मोन के संश्लेषण एवं स्राव को प्रेरित करता है। वहीं दूसरी ओर हार्मो वहीं दूसरी ओर हाइपोथैलेमस से ही स्रावित सोमेटोस्टेटिन हार्मोन पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन के स्राव का रोधक है। मतलब वहीं दूसरी ओर हाइपोथैलेमस से ही स्रावित सोमेटोस्टेटिन, जो सोमेटोस्टेटिन हार्मोन होता है वह पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन के स्राव का रोधक है। ये हार्मोन हाइपोथैलेमस की तंत्रिका तंत्री कोशिकाओं से प्रारंभ होकर, मतलब ये जो हार्मोन है ये हाइपोथैलेमस की तंत्री कोशिकाओं से प्रारंभ होकर तंत्रिकाक्ष होते हुए तंत्रिका सिरों पर मुक्त कर दिए जाते हैं। ये हार्मोन निवाहिका परिवहन तंत्र द्वारा पीयूष ग्रंथि तक पहुंचते हैं और अग्र पीयूष ग्रंथि के कार्यों का नियमन करते हैं। पश्च पीयूष ग्रंथि का तंत्रिकीय नियमन सीधे हाइपोथैलेमस के अधीन होता है। जो पश्च पीयूष ग्रंथि होता होती है उसका तंत्रिकीय नियमन सीधे हाइपोथैलेमस के अधीन होता है। पीयूष ग्रंथि तथा हाइपोथैलेमस के साथ इसके संबद्धता की आरेखी प्रस्तुति। यहाँ हम देख सकते हैं नीचे अग्र पीयूष ग्रंथि है और फिर उसके बाद पश्च पीयूष ग्रंथि, फिर निवाहक परिसंचरण और ये तंत्रिका हाइपोथैलेमिक तंत्रिकीय कोशिकाएं और ये हाइपोथैलेमस है। अब हम पढ़ेंगे कौन सा टॉपिक, पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि क्या है देखते हैं। पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि एक सेला टर्सिका नामक अस्थिल गुहा में स्थित होती है। तो इसे याद रखें कि जो पीयूष ग्रंथि होती है वह एक सेला टर्सिका नामक अस्थिल गुहा में स्थित होती है और एक ग्रंथ द्वारा हाइपोथैलेमस से जुड़ी होती है। मतलब जो पीयूष ग्रंथि है वह एक ग्रंथ द्वारा हाइपोथैलेमस से जुड़ी होती है। आंतरिकी के अनुसार पीयूष ग्रंथि एडिनोहाइपोफाइसिस और न्यूरोहाइपोफाइसिस नामक दो दो भागों में विभाजित होती है। तो इसे याद रखें जो हमारी पीयूष ग्रंथि होती है वह दो भागों में विभाजित होती है, एक तो एडिनोहाइपोफाइसिस और दूसरा न्यूरोहाइपोफाइसिस।
एडिनोहाइपोफाइसिस दो भागों का बना होता है, पास डिस्टेलिस और पास इंटरमीडिया। तो सिंपल है कि जो हमारा एडिनोहाइपोफाइसिस होता है, देखो पहले तो जो हमारी पीयूष ग्रंथि है वो दो भागों से बनी होती है, एक तो एडिनोहाइपोफाइसिस और एक न्यूरोहाइपोफाइसिस। तो तो जो एडिनोहाइपोफाइसिस होता है वो दो भागों का बना होता है, एक तो पास डिस्टिलिस पास डिस्टिलिस और दूसरा पास इंटरमीडिया। पास डिस्टिलिस को साधारणतः अग्र पीयूष ग्रंथि कहते हैं। तो जो पास डिस्टिलिस होता है उसे हम अग्र पीयूष ग्रंथि कहते हैं, जिसमें वृद्धि हार्मोन या सोमेटो सोमेटोट्रोपिन मतलब G H, prolactin, P R L, mammatropin, thyroid प्रेरक hormone T S H, adrenocorticotropic hormone A C T H या कॉर्टिकोट्रोपिक ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, देखो कॉर्टिकोट्रोपिक तथा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एल एच और पुटिका प्रेरक हार्मोन का स्राव करता है। मतलब जो पास डिस्टिलिस जिसे जिसे मतलब साधारणतः अग्र पीयूष ग्रंथि कहते हैं, अग्र पीयूष ग्रंथि, इससे इससे मतलब इतने हार्मोन स्रावित होते हैं। तो इन्हें हार्मोन के नाम याद रखें, G H, P R L, prolactin, G H मतलब वृद्धि हार्मोन या सोमे सोमेटोट्रोपिन, मैपोट्रोपिन और थायराइड प्रेरक hormone T S H, adeno adrenocorticotropic hormone A C T H, cardio corticotropic luteinizing hormone L H और पुटिका प्रेरक हार्मोन का स्राव करते हैं। पास इंटरमीडिया एकमात्र हार्मोन लेनोसाइट प्रेरक हार्मोन मतलब एम एस एच या मैं जिसे या जिसे हम मेलोट्रोप मेलेनोट्रोपिन भी कहते हैं। तो इसे याद रखें कि जो देखो अग जो पीयूष ग्रंथि है वो दो भागों से बनी होती है, एक तो एडिनोहाइपोफाइसिस और दूसरी न्यूरोहाइपोफाइसिस। जो एडिनोहाइपोफाइसिस होता है वो मतलब वो उसके दो हार्मोन होते हैं, मतलब दो, दो भाग होते हैं, एक एक होता है पास डिस्टिलिस और दूसरा होता है पास इंटरमीडिया। पास जो डिस्टिलिस डिस्टिलिस होता है जिसे हम अग्र पीयूष ग्रंथि वो कहते हैं, ये इतने जितने भी ये हार्मोन दिए गए हैं इतने स्रावित करता है। जबकि जो पास इंटरमीडिया होता है वो केवल एक हार्मोन का स्रावित करता है जिसे लेनोसाइट प्रेरक हार्मोन एम एस एच या मेलेनोट्रोपिन ट्रोपिन का स्राव करता है। तो इसे भी याद रखें जो मेलेनोट्रोपिन हार्मोन है वह पास इंटरमीडिया स्रावित करता है, जबकि यहाँ जो दिया गया है मोमो मोमोट्रोपिन, तो ये मोमोट्रोपिन पास डिस्टिलिस जिसे अग्र पीयूष ग्रंथि कहते हैं वह स्रावित करता है, जबकि जो मेलेनोट्रोपिन हार्मोन होता है वह पास इंटरमीडिया करता है, जिसे लेनोसाइट प्रेरक हार्मोन भी कहते हैं एम एस एच। यद्यपि मानव में पास इंटरमीडिया मध्यपिंड पास डिस्टिल डिस्टिलिस दूरस्थ पिंड से जुड़ा रहता है, मतलब जो पास इंटरमीडिया होता है वह पास डिस्टिलिस से लगभग जुड़ा रहता है। अभी तो हमने एडिनोहाइपोफाइसिस पढ़ा है कि एडिनोहाइपोफाइसिस के दो भाग थे, एक तो पास डिस्टिलिस और पास इंटरमीडिया, और उनके हमने हार्मोन दिखे। अब हम पढ़ेंगे न्यूरोहाइपोफाइसिस जिसे पास नर्वोसा कहते हैं या पश्च पीयूष ग्रंथि। एडिनो एडिनोहाइपोफाइसिस को हम रुको थोड़ा मतलब यहाँ हम पास डिस्टिल इसको अग्र पीयूष ग्रंथि कह रहे थे, लेकिन यहाँ जो न्यूरोहाइपोफाइसिस होता है इसको हम पश्च पीयूष ग्रंथि कहते हैं और ये हाइपोथैलेमस द्वारा उत्पादित किए जाने वाले हार्मोन ऑक्सीटोसिन तथा वैसोप्रेसिन का संग्रह और स्त्राव करती है। तो इसे याद रखें, जो न्यूरोहाइपोफाइसिस होती है जिसे हम पास नर्वोसा या पश्च पीयूष ग्रंथि कहते हैं, यह है हाइपोथैलेमस द्वारा उत्पादित किए जाने वाले हार्मोन ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन का संग्रह और स्त्राव करती है। क्या करती है? ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन का संग्रह और स्त्राव करती है। ये हार्मोन वास्तव में हाइपोथैलेमस द्वारा स्रावित हो, होते हैं और तंत्रिकाक्ष होते हुए पश्च पीयूष ग्रंथि में पहुंचा दिए जाते हैं। मतलब ये हाइपोथैलेमस द्वारा संश्लेषित होंगे और तंत्रिकाक्ष होते हुए ये पश्च पीयूष ग्रंथि जिसे न्यूरोहाइपोफाइसिस या पार्स नर्वोसा कहते हैं, तो ये वहाँ पहुंचा दिए जाते हैं। वृद्धिकारी हार्मोन जीएच के अति स्राव से शरीर की असमान वृद्धि होती है। मतलब जो जो जीएच जो वृद्धि हार्मोन होता था सोमेटोट्रोपिन, इधर ये दिया गया है, हाँ सोमेटोट्रोपिन, सोमेटोट्रोपिन वृद्धि हार्मोन। तो इसमें ये बताया गया है कि वृद्धि हार्मोन, वृद्धिकारी हार्मोन जीएच के अति स्राव से शरीर की असमान वृद्धि होती है, जिसे जाइगेटिज्म मतलब अतिकायकता कहते हैं। तो इसे याद रखें कि जीएच या वृद्धिकारी हार्मोन के अति स्राव से शरीर की असमान वृद्धि होती है, जिसे जाइगेटिज्म अतिकायकता कहते हैं, और इसके अल्प स्राव से वृद्धि अवरुद्ध हो जाती है। और यदि इसका कम स्राव हुआ तो वृद्धि है, जो वृद्धि है वो अवरुद्ध हो जाती है, जिसे पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म ड्वार्फिज्म बौनापन या वामनता कहते हैं। तो इन दोनों को याद रखें। वयस्कों में विशेष विशेष रूप से मध्य आयु वर्ग के लोगों में, मतलब वयस्कों में विशेष रूप से मध्य आयु वर्ग के लोगों में वृद्धिकारी हार्मोन के अति स्राव से अत्यधिक विकृति विशेषतः चेहरे की, मतलब चेहरे की हो जाती है, जिसे अतिकायकता एक्रोमे एक्रोमेगेली कहते हैं। ये इसमें क्या बताया गया कि वयस्कों में विशेष रूप से जो मध्य आयु वर्ग के लोग होते हैं उनमें वृद्धिकारी हार्मोन के अति स्राव से अत्यधिक विकृति हो जाती है, जिसे अतिकायकता एक्रोगिगली एक्रोगिगेली कहते हैं। इससे गंभीर जटिलताएं उत्पन्न होती हैं तथा यदि नियंत्रित न किया गया तो समय से पूर्व मृत्यु भी हो सकती है। जीवन के प्रारंभिक काल में रोग की पहचान बहुत कठिन है तथा अधिकतर मामलों में अनेक वर्षों तक रोग का पता ही नहीं चलता है, जब तक कि बाह्य अभिलक्षण दिखाई नहीं दे, देने लगते हैं। प्रोलैक्टिन, जो प्रोलैक्टिन है, प्रोलैक्टिन हार्मोन स्तन ग्रंथियों की वृद्धि और उनमें दुग्ध निर्माण का नियंत्रण करता है। तो इसे याद याद रखें कि जो हमारा प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है वह स्तन ग्रंथियों की वृद्धि और उनमें दुग्ध निर्माण का नियंत्रण करता है। थायराइड प्रेरक हार्मोन, जो थायराइड प्रेरक हार्मोन होता है वो थायराइड ग्रंथियों पर कार्य कर उनसे थायराइड हार्मोन की संश्लेषण और स्राव को प्रेरित करता है। तो इसे भी याद रखें कि जो थायराइड प्रेरक हार्मोन होता है वह थायराइड ग्रंथियों पर कार्य कर उनसे थायराइड हार्मोन के संश्लेषण और स्राव को प्रेरित करता है। एडियो एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन E C T H adrenal वल्कुट पर कार्य करता है।
और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स नामक स्टीरॉयड हार्मोन के संश्लेषण और स्राव के लिए प्रेरित करता है। तो इसे याद रखें कि जो एडी एडिनो कॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन होता है ई सी टी एच या एडिनल बलकोट बलकोट पर कार्य करता है। किस पर? एडिनल बलकोट पर कार्य करता है और इसे ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स नामक स्टीरॉयड हार्मोन के संश्लेषण और स्राव के लिए प्रेरित करता है। अब ल्यूटिनाइजिंग जैसे एल एच मतलब ल्यूटिनाइजिंग और और पुटिका प्रेरक हार्मोन, ये जन जननांगों की क्रिया को प्रेरित करते हैं और लिंगी हार्मोन का उत्पादन करते हैं। मतलब जो ल्यूटिनाइजिंग जो हार्मोन होते हैं, पुटिका प्रेरक जो हार्मोन होते हैं, वह जननांगों की क्रिया को प्रेरित करते हैं और लिंगी हार्मोन का उत्पादन करते हैं, अतः गोनेडोट्रोपिन कहलाते हैं। मतलब जो गोनेडोट्रोपिन होते हैं वह वह जननांगों वाले हार्मोन होते हैं, क्योंकि वहीं पे ये अपनी क्रिया करते हैं। नरों नरों में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एस्ट्रोजन नामक हार्मोन की संश्लेषण और स्राव को प्रेरित करता है। तो इसे याद रखें कि नरों में ल्यूटिनाइजिंग मतलब जो एल एच हार्मोन होता है वह एस्ट्रोजन नामक हार्मोन की संश्लेषण और स्राव के लिए प्रेरित करता है। इसी तरह नरों में पुटिका प्रेरक हार्मोन और एंड्रोजन शुक्रजनन को नियंत्रण नियंत्रण करता है। मतलब जो पुटिका प्रेरक हार्मोन और जो एस्ट्रो एंड्रोजन होता है ये शुक्र शुक्रजनन को नियंत्रित करता है। मादा में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन पूर्ण विकसित पुटिकाओं से अंडोत्सर्ग को प्रेरित करता है। तो इसे भी याद रखें, जो मा, मादा में जो ल्यूटिनाइजिंग एल एच जो हार्मोन होता है वो पूर्ण विकसित पुटिकाओं से अंडोत्सर्ग को प्रेरित करता है और ग्रा, ग्राफियन पुटिका के बचे भाग भाग से कॉर्पस ल्यूटियम बनाता है तथा यही कॉर्पस ल्यूटियम भी बनाता है। पुटिका प्रेरक हार्मोन मादा पुटिका प्रेरक हार्मोन मादा में अंडाशयी पुटिकाओं की वृद्धि और परिवर्धन को प्रेरित करता है। जो पुटिका प्रेरक हार्मोन होता है एफ एस एच, यह मादा में अंडाशयी पुटिकाओं की वृद्धि और परिवर्धन को प्रेरित करता है। रुको हम देखते हैं कहाँ तक हम आज पढ़ेंगे। देख देखते हैं देखते हैं। अधिवृक्क ग्रंथि से हम सेकंड पार्ट तक पढ़ेंगे। आज हम आज हम थाइमस ग्रंथि तक पढ़ते हैं। कहाँ पढ़ रहे थे? थायराइड ग्रंथि भी हमने नहीं पढ़ी। हाँ, मेलानोसाइट प्रेरक हार्मोन, मेलानोसाइट प्रेरक हार्मोन मेलानोसाइट्स पर क्रियाशील होता है तथा त्वचा की वर्णांगता का नियमन करता है। तो सिंपल है, जो मेला, मेलानोसाइट जो हार्मोन होगा वो त्वचा की वर्णांगता का नियमन करता है। ऑक्सीटोसिन हमारे शरीर की चिकनी पेशियों पर कार्य करता है और उनके संकुचन को प्रेरित प्रेरित करता है। मतलब हमारा जो, जो मतलब जो ऑक्सीटोसिन होगा वो हमारे शरीर की चिकनी पेशियों पर कार्य करता है और उनसे संकुचन को प्रेरित करता है। मादा में या प्रसव के समय गर्भाशय पेशियों के संकुचन और दुग्ध ग्रंथियों से दूध के स्राव को प्रेरित करता है। मतलब जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है वह मादा में प्रसव के समय गर्भाशय पेशियों के संकुचन और दुग्ध ग्रंथियों से दुग्ध के स्राव को भी प्रेरित करता है।
वेसोप्रेसिन जो होता है मुख्यतः वृक्क की दूरस्थ सम्मिलित नलिका से जल एवं आयनों के पुनः अवशोषण को प्रेरित करता है, जिससे मूत्र के साथ जल का ह्रास मतलब डायूरेसिस कम हो। मतलब जो ब्रेसो वैसोप्रेसिन होता है वह मुख्यतः वृक्क की दूर दूर सम्मिलित नलिका से जल एवं आयनों के पुनः अवशोषण को प्रेरित करता है, जिससे मूत्र के साथ जल का जो ह्रास है वो मतलब जल का ह्रास मतलब डायूरेसिस कम हो, अतः इसे प्रतिमूत्रण हार्मोन या एंटी डायूरेटिक हार्मोन एडीएच भी कहते हैं। मतलब जो वैसोप्रेसिन होता है इसे प्रतिमूत्रण हार्मोन या एंटी डायूरेटिक हार्मोन या एडीएच भी कहते हैं, तो इसे याद रखें। एडीएच मतलब एंटी डायूरेटिक हार्मोन या वैसोप्रेसिन के संश्लेषण अथवा स्राव को प्रभावित करने वाली विकृति के परिणाम स्वरूप वृक्क की जल संरक्षण की जो क्षमता है वो उसमें ह्रास होता है। मतलब एडीएच के संश्लेषण अथवा स्राव को प्रभावित करने वाली प्रकृति के परिणाम स्वरूप वृक्क की जल संरक्षण की क्षमता में ह्रास होता है, फलतः जल का ह्रास एवं निर्जलीकरण हो जाता है और इस स्थिति को ही उदकमेह डायबिटीज इन, इंसिपिडस कहते हैं। तो इसे याद रखें कि जल का ह्रास एवं निर्जलीकरण हो जाता है और इस स्थिति को उदकमेह या डायबिटीज इन इंसिपिडस कहते हैं। अब नेक्स्ट है पिनियल ग्रंथि। पिनियल ग्रंथि अग्र मस्तिष्क के पृष्ठीय भाग में स्थित होती है। मतलब जो पिनियल ग्रंथि है वह अग्र मस्तिष्क के पृष्ठीय मतलब ऊपरी भाग में स्थित होती है। पिनियल ग्रंथि मेल मेलाटोनिन नामक हार्मोन स्रावित करती है। तो इसे याद रखें कि जो पिनियल ग्रंथि होती है वह मेलाटोनिन हार्मोन का स्राव करती है। मेलाटोनिन हमारे शरीर की दैनिक लय मतलब 24 घंटे के नियमन का एक महत्वपूर्ण कार्य करता है। उदाहरण के लिए सोने जागने के चक्र एवं शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। इन सब के अतिरिक्त जो मेलाटोनिन होता है वह उपापचय, वर्णाकता, मासिक मासिक मतलब आर्तव चक्र, प्रतिरक्षा क्षमता को भी ये प्रभावित करता है। तो सिंपल है। अब है थायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि श्वास नली के दोनों ओर स्थित दो पालियों से बनी होती है। मतलब जो हमारी था, थायराइड ग्रंथि होती है देख सकते हैं इस श्वास नली के दोनों ओर मतलब एक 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 थायराइड मतलब ये थायराइड और एक थायराइड और जो गोल गोल से है वे चार पैराथायराइड हैं और ये थायराइड ग्रंथि है। तो इसमें क्या बताया गया है कि थायराइड ग्रंथि श्वास नली के दोनों ओर स्थित दो पालियों से बनी होती है। दोनों पालियां संयोजी ऊतक के पतले पल्लीनुमा नुमा इस्थमस से जुड़ी होती हैं और प्रत्येक थायराइड ग्रंथि पुटकों और भरण ऊतकों की बनी होती है। मतलब जो थायराइड ग्रंथि होती है वह पुटकों और भरण ऊतकों की बनी होती है। तो इसे याद रखें। प्रत्येक थायराइड पुटक एक गुहा को घेरे हुए मतलब घेरे पुटक कोशिकाओं से निर्मित होता है। ये पुटक कोशिकाएं दो हार्मोन मतलब ये पुटक कोशिकाएं दो हार्मोन टेट्राआयोडोथायरोनिनस टी फोर अथवा थायरोक्सिन तथा ट्राई आयोडोथायरोनिन टी थ्री का संश्लेषण करती है।
थायराइड हार्मोन के समान दर से संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है। मतलब थायराइड थायराइड हार्मोन के समान दर से संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है। हमारे भोजन में आयोडीन की कमी से अब थायरो अब थायराइडता एवं थायराइड ग्रंथि की वृद्धि हो जाती है, जिसे साधारणतः गलगंड कहते हैं। यदि हमारे भोजन में आयोडीन की कमी हो जाती है तो अब थायराइडता एवं थायराइड ग्रंथि की वृद्धि हो जाती है, जिसे समानता गलगंड कहते हैं। गर्भावस्था के समय अब थायराइडता के कारण गर्भ में विकसित हो रहे बालक की वृद्धि विकृत हो जाती है। तो इसे भी याद रखें कि गर्भावस्था के समय अब थायराइडता के कारण गर्भ में विकसित हो रहे बालक की जो वृद्धि है वो वो विकृत हो जाती है। इससे बच्चे की अवरोधित वृद्धि मतलब क्रिटिनिज्म या वामनता तथा मंद बुद्धि, त्वचा असामान्यता, मूक बधिरता आदि हो जाती है। मतलब इससे बच्चे की जो वृद्धि वो अवरोधित हो जाती है, मतलब क्रिटिनिज्म हो जाता है, वामनता तथा मंद बुद्धि और त्वचा असामान्यता होती है, मूक बधिरता आदि हो जाती है। वयस्क स्त्रियों में अपथायरॉयडता मासिक चक्र को अनियमित कर देता है। मतलब वयस्क स्त्रियों में जो अपथायरॉयडता होता है वह मासिक चक्र को अनियमित कर देता है। थायराइड ग्रंथि के कैंसर अथवा इसमें गांठों की वृद्धि से थायराइड हार्मोन के संश्लेषण की दर असमान रूप से अधिक हो जाती है और इस स्थिति को हम थायराइड अतिक्रियता कहते हैं, जो शरीर की कार्यकी पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है। थायराइड हार्मोन आधारीय उपापचयी दर से नियमन में मुख्य भूमिका निभाते हैं। ये हार्मोन लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण की प्रक्रिया में सहायता करते हैं। मतलब जो थायराइड हार्मोन होते हैं वह हमारे वह हमारे आरबीसी के निर्माण की प्रक्रिया में भी सहायता करते हैं। थायराइड हार्मोन कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के उपापचय को भी नियंत्रित करते हैं। थायराइड जो हार्मोन होंगे वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के उपापचय मतलब संश्लेषण विखंडन को भी नियंत्रित करते हैं। जल और विद्युत अपघट का नियमन भी थायराइड हार्मोन प्रभाव प्रभावित करते हैं। जल और विद्युत अपघटनों का नियमन भी थायराइड हार्मोन प्रभावित करते हैं। थायराइड ग्रंथि से एक प्रोटीन हार्मोन, तो इसे याद रखें कि थायराइड ग्रंथि से एक प्रोटीन हार्मोन थायरोकैल्सीटोनिन टीसीटी का भी स्राव होता है, जो रक्त में कैल्शियम स्तर स्तर को नियंत्रित करता है। मतलब जो थायरोकैल्सी कैल्सीटोनिन टीसीटी जो हार्मोन होता है वह रक्त में कैल्शियम स्तर को नियंत्रित करता है। नेत्रोस्थि गलगंड गलगंड एक्स ऑप्थेल्मिक ग्वाइटर थायराइड अतिका अतिकायकता का एक रूप है, तो इसको याद रखें। थायराइड ग्रंथि में वृद्धि थायराइड ग्रंथि में वृद्धि, नेत्र गोलकों का बाहर की ओर उभर आना, मतलब थायराइड ग्रंथि में वृद्धि और नेत्र गोलकों का बाहर की ओर उभर आना, आधारी उपापचय दर में वृद्धि एवं बाहर में ह्रास इसके अभिलक्षण हैं और इसे ग्रेवस रोग भी कहते हैं। मतलब कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनकी मतलब जो आँख आँख मतलब नेत्र के जो गोल गोलक होते हैं वो बाहर की ओर उभर आते हैं और आधारी उपापचय दर में वृद्धि हो जाती है एवं बाहर बाहर में भी ह्रास हो जाता है, इसके लक्षण है और इस जिसे मतलब ग्रेवस रोग भी कहते हैं। तो ये ग्रेवस रोग है ना, ये थायराइड की कमी से ही होता है। अब आगे हम्म, हाँ आगे क्या है? आगे है पैराथायराइड ग्रंथि। पैराथायराइड ग्रंथि पैराथायराइड ग्रंथि क्या है देखते हैं। मानव में चार पैराथायराइड ग्रंथियां थायराइड ग्रंथि की पश्च सतह पर स्थित होती हैं। तो मतलब मानव में जो चार पैराथायराइड ग्रंथियां होती हैं वह थायराइड ग्रंथि की पश्च सतह पर स्थित होती हैं। थायराइड ग्रंथि की दो पालियों पर प्रत्येक में एक जोड़ी पैराथायराइड ग्रंथि पाई जाती है जो पैराथायराइड हार्मोन पीटीएच नामक एक पेप्टाइड हार्मोन का स्राव करती हैं। पीटीएच मतलब पैराथायराइड हार्मोन का स्राव रक्त के परिसंचारित कैल्शियम आयन के नियमित के द्वारा नियमित होता है। पैराथायराइड हार्मोन पैराथायराइड का स्राव रक्त के साथ परिसंचारित कैल्शियम आयन के द्वारा नियमित होता है। पैराथायराइड हार्मोन रक्त में कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है। तो इसे याद रखें, जो पैराथायराइड हार्मोन होता है वह रक्त में कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है। पैराथायराइड जो हार्मोन है वह अस्थियों पर कार्य कर अस्थि अवशोषण प्रक्रम में सहायता करता है। पैराथायराइड हार्मोन वृक्क नलिकाओं से कैल्शियम के पुनः अवशोषण तथा पाचित भोजन से कैल्शियम के अवशोषण को भी प्रेरित करता है। तो जो पैराथायराइड जो हार्मोन होता है वह वृक्क नलिकाओं से कैल्शियम के पुनः अवशोषण तथा पाचित भोजन से कैल्शियम के अवशोषण को भी प्रेरित करता है। अतः यह स्पष्ट है कि पैराथायराइड हार्मोन एक अति कैल्शियम रक्तता हार्मोन है। मतलब जो पैराथायराइड हार्मोन है वह अति कैल्शियम रक्त रक्तता हार्मोन है, क्योंकि यह रक्त में कैल्शियम स्तर को बढ़ाता है। यह थायरोकैल्सीटोनिन के साथ मिलकर यह शरीर में कैल्शियम स्तर को बढ़ाता है। पैराथायराइड हार्मोन के के साथ मिलकर यह शरीर में कैल्शियम का संतुलन बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मतलब जो पैराथायराइड हार्मोन होता है वह शरीर में कैल्शियम का संतुलन बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब नेक्स्ट टॉपिक है थाइमस ग्रंथि, तो इसे हम सेकेंड पार्ट से स्टार्ट करेंगे, उस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर देंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, bye.